हेलो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आप, आपके परिवार में जीके बाय दीवान सर में मैं स्वागत करता हूं। देखिए, हमने ये नई पहल शुरू की है, तो आपको ये पहल कैसी लगेगी ये पूरी वीडियो देखने के बाद आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करेंगे। तो इस तरह से हम प्रश्न है वो डेली पढ़ते रहेंगे। तो देखिए, पहला प्रश्न रहेगा, हाल ही में रानी रामपाल को कौन सा पुरस्कार दिया गया है? तो रानी रामपाल को कौन सा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, अर्जुन अवार्ड। आपको आपके मन में सोचना है इसका आंसर क्या दोगे। जैसे मान लो कि आप एग्जाम में बैठे हो और आपका एग्जाम शुरू है, तो आप इसको क्या टिक करके आओगे? तो रानी रामपाल को कौन सा पुरस्कार दिया गया है आपसे पूछा गया है। ये रानी रामपाल है, ये हॉकी की खिलाड़ी है, शाहबाद कुरुक्षेत्र से संबंध रखती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार रानी रामपाल के बारे में एग्जाम में एक प्रश्न जरूर आने वाला है, क्योंकि इन्हें बहुत सारे पुरस्कार दिए गए हैं और साथ में चर्चा में चल रही है रानी रामपाल। तो देख लेते हैं इस प्रश्न का आंसर। तो रानी रामपाल को जो पुरस्कार मिला है वो पुरस्कार है पद्मश्री। कौन सा पुरस्कार दिया गया है? पद्मश्री। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो ताकि आपको जब एग्जाम आए तो अच्छे से रिवीजन हो जाए। अगले प्रश्न पे चलते हैं। हाल ही में किस खिलाड़ी को World Athletics of the Year award दिया गया है? किस खिलाड़ी को हाल ही में World Athletic of the Year award दिया गया है? ऑप्शन है आपके सामने विनेश फोगाट, साक्षी मलिक, बजरंग पुनिया, रानी रामपाल। ऑप्शन आपके सामने रहेंगे, तो देख लेते हैं। हाल ही में जो World Athletics of the Year award दिया गया है वो अवार्ड आपके सामने आंसर आ गया रानी रामपाल। आंसर क्या रहेगा? रानी रामपाल रहेगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल का जन्म कब हुआ? अब इसमें एक प्रश्न ये भी आपके सामने है कि रानी रामपाल कौन है? हॉकी टीम की, भारतीय हॉकी टीम की कप्तान। तो इनका जन्म आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा इसका चार दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे। याद रहे चार तारीख और लास्ट में भी चौरानवे में क्या है? चार है। तो इस तरह से याद कर लेना। अगला प्रश्न, हरियाणा के किस पहलवान को व्यक्तिगत वर्ग में साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी सम्मान मिला है? साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी सम्मान मिला है। ऑप्शन योगेश्वर, बजरंग पूनिया, विनेश फोगाट, साक्षी मलिक। आंसर रहेगा इसका बजरंग पूनिया। बजरंग पूनिया याद रहे खुदान गांव झज्जर में पड़ता है, वहाँ के रहने वाले हैं। अगला प्रश्न है, खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 हरियाणा के कौन से जिले में, हरियाणा को कौन सा स्थान मिला है? यानी खेलो इंडिया यूथ गेम हुए हैं 2020 में, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये खेल कहाँ पे आयोजित हुए हैं और ये खेलों का तीसरा संस्करण हुआ है। कौन सा संस्करण हुआ है इन खेलों का? तीसरा संस्करण हुआ है। पिछले जो 2019 में खेल हुए थे उसमें हरियाणा नंबर दो पे था, महाराष्ट्र एक नंबर पे था। तो इस बार भी हम बात करें महाराष्ट्र एक नंबर पे रहा है और जो हरियाणा की पोजीशन है वो भी कौन सी है? हरियाणा की पोजीशन भी इस बार दूसरी पोजीशन है। तो अच्छे से इनका स्क्रीनशॉट लेते रहना। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न रहेगा, खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 में हरियाणा में या हरियाणा को कुल कितने पदक मिले हैं? यानी हरियाणा ने कुल कितने पदक जीते हैं इस बार जो 2020 में खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ है, जनवरी में आयोजित हुआ था, इसमें टोटल इस बार हरियाणा ने 200 पदक जीते हैं। कितने पदक जीते हैं? 200 पदक जीते हैं और दूसरी पोजीशन हासिल की है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। यमुनानगर के किस छात्र को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने बाल शक्ति पुरस्कार दिया है? तो छात्र है कहाँ का रहने वाला? यमुनानगर। पुरस्कार मिला है बाल शक्ति पुरस्कार, तो ये मिला है ईशान सिंह को। किन्हें मिला है? ईशान को मिला है। यमुनानगर के छात्र हैं ये। अगले प्रश्न पे चलते हैं। हरियाणा शिक्षा विभाग द्वारा जारी मोबाइल एप्लीकेशन का नाम बताइए। तो जो हरियाणा शिक्षा विभाग ने एक मोबाइल एप्लीकेशन जारी की थी दिसंबर 2019 में, उस ऐप का नाम बताना है। आपके सामने ऑप्शन है, आपने सोच लिया होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा शिक्षा सेतु ऐप। कौन सी ऐप? शिक्षा सेतु ऐप। तो बहुत इंपॉर्टेंट है शिक्षा सेतु ऐप। अगले प्रश्न पे चलते हैं। वर्तमान हरियाणा में कुल कितनी नगर परिषद है? तो वर्तमान हरियाणा में अभी कुल नगर निगम पूछे हैं कि अब क्या पूछे इसमें? नगर निगम। टाइपिंग में मिस्टेक है थोड़ी। कुल कितने नगर निगम है? तो दस नगर निगम है। हरियाणा में आज भी दस नगर निगम है। कहीं आप नो टिक करके आ जाओ एग्जाम में। क्यों? क्योंकि अंबाला को तोड़ा गया और अंबाला कैंट को बनाया गया नगर परिषद, और अंबाला आज भी बात करें नगर निगम है। तो हरियाणा में कुल कितनी नगर निगम है? दस नगर निगम है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। वर्तमान हरियाणा में कुल कितने खंड हैं? वर्तमान हरियाणा में आपसे खंड यानी ब्लॉक पूछे जा रहे हैं। हरियाणा में कुल कितने ब्लॉक खंड हैं? तो हरियाणा में पहले 140 ब्लॉक थे, अभी इनकी संख्या बढ़कर 141 हो गई है। तो हरियाणा में वर्तमान में कुल कितने खंड हैं? 141। ध्यान में रहे 141। अगले प्रश्न पे चलते हैं। वर्तमान हरियाणा में कुल कितनी नगर पालिका है? नगर पालिका पूछी गई है आपसे। क्या पूछी गई है? नगर पालिका। तो आपको आंसर देना है सैंतालीस, पचास, छप्पन, अट्ठावन। तो वर्तमान में नगर पालिका है हरियाणा में, उनकी संख्या बढ़कर अट्ठावन हो चुकी है। कितनी हो चुकी है? अट्ठावन। तो ध्यान में रहे वर्तमान में अट्ठावन है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। हरियाणा का नवीनतम खंड कौन सा है? यानी जो 140 खंड थे, अभी इनकी संख्या बढ़कर 141 हो गई है। तो नवीनतम खंड कौन सा? ऑप्शन है धारूहेड़ा, नरवाना, शाहबाद, नारनौल।
तो इसका राइट आंसर रहेगा, आपके सामने ऑप्शन है धारूहेड़ा, नरवाना, शाहबाद, नारनौल। तो राइट आंसर क्या होगा? धारूहेड़ा। तो नवीनतम नगर खंड कौन सा है? धारूहेड़ा है। ये रेवाड़ी में पड़ता है भाई। अगले प्रश्न पे चलते हैं। हरियाणा में वर्तमान में कुल कितने नगर परिषद हैं? सबसे कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन, कुल कितने नगर परिषद हैं? ये क्वेश्चन आपको बता देता हूं मैं। ये क्वेश्चन न्यूज़पेपर से उठाया गया है। न्यूज़पेपर से ही नगर निगम, नगर पालिका और नगर परिषद तीनों आंकड़े उठाए गए हैं। तो टोटल कितने रहेंगी? अठारह। अठारह नगर परिषद है। ये डाउट वाला प्रश्न है, थोड़ा आप ध्यान में रखना इस प्रश्न को। अगले प्रश्न पे चलते हैं। <coughs> झज्जर क्या है? झज्जर क्या है? आपसे पूछा जा रहा है झज्जर क्या है? नगर पालिका, नगर परिषद, नगर निगम, खंड। <coughs> तो झज्जर को हाल ही में बात करें नगर पालिका से नगर परिषद बनाया गया है। क्या बनाया गया है? नगर परिषद बनाया गया है। ध्यान में रहे, नगर परिषद। <coughs> लास्ट प्रश्न आपके लिए, इस प्रश्न का आंसर सभी को आना चाहिए। क्या आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया? ऑप्शन है यस, अभी कर लेते हैं। तो दो ऑप्शन है, लगभग तो यस वाले हैं और जो नए हैं वो अभी कर लेते हैं, पे टिक करेंगे। और अभी नीचे जो लाल बटन दिया गया है सब्सक्राइब का, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट डाउट वाले प्रश्न आपके सामने मैं लेके आता हूँ। इसी तरह से अपनी क्लासें चलती रहेगी और वैसे भी क्लासें मैं आपको बोर्ड पे भी करवाऊँगा, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ी तबीयत ख़राब होने की वजह से इस तरह से आपका मतलब टाइम ख़राब नहीं होगा और आपको तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में। वेट कीजिए, क्लास आने वाली है और एक धांसू क्लास लेके आएंगे जिसे बोले बढ़िया से बढ़िया क्लास। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना इस वीडियो को और शेयर करना। जितने भी स्टडी ग्रुप है अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर देना, क्योंकि आपका ये छोटा सा परिवार जो जीके बाय दीवान सर है वो आपकी दया से ही चल रहा है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए राम राम, गुड बाय।